Hello friends, welcome to the fast track revision course of competition community. मैं हूं निकहत परवीन खान और आज का आपका हिस्ट्री FTR का जो सेशन है वो इंडियन हिस्ट्री का लास्ट FTR सेशन होगा। हमने कल के लेक्चर में मिडिवल इंडियन हिस्ट्री यानी मध्यकालीन इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स डील किए थे। उसके पहले हमने दो दो लेक्चर्स पहले मॉडर्न और फिर एंशिएंट हिस्ट्री में डील किए। तो आज का उस हिसाब से जो लास्ट लेक्चर होगा वो मिडिवल इंडियन हिस्ट्री के ही कुछ और क्वेश्चंस से रिलेटेड होगा। ठीक, तो दो लेक्चर्स मैंने आपको बताए हैं मॉडर्न के, दो एंशिएंट के, और ये जो दो होंगे ये मध्यकालीन इतिहास के होंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का session. Let us start with the question number one. So आपका क्वेश्चन नंबर वन है, सूफीवाद से संबंधित निम्न कथनों में असत्य कथन चुनें। इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है आपको सूफीज्म से रिलेटेड। शेख बहाउद्दीन जकरिया सुहारवादी संप्रदाय के थे, बदरुद्दीन समरकंदी फिरदौसी संप्रदाय के थे, बकीबिल्ला नक्शबंदी संप्रदाय के थे, और ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। What will be the answer? इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं का मतलब क्या होगा? तीनों ही जो स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट है, इनमें से कोई भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। तो ये क्वेश्चन लेने का मकसद मेरा था to throw light on an important part of medieval Indian history and that is Bhakti and Sufi movement. ठीक है, मध्यकालीन इतिहास का एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन। मध्यकालीन इतिहास के समाज, राजनीति, प्रशासन, हर एक चीज़ पर इन आंदोलनों का प्रभाव पड़ा था। धार्मिक सद्भाव और प्रेम से परिपूर्ण कोई नई, एक नई विचारधारा मध्यकालीन इतिहास में देखने को मिली थी। जो भक्ति संत थे और जो सूफी संत थे उन्होंने धार्मिक सद्भाव यानी ब्रदरहुड की तरफ ज़्यादा फोकस किया था, एम्फेसाइज किया था। तो उसी में से जो सूफीवाद है, इस्लामिक विचारधारा में अगर हम देखें तो सूफी रहस्यमयी, रहस्यमयवादी जो लोग होते हैं उन्हें सूफी कहा जाता है। सूफी का शाब्दिक अर्थ होता है प्योरिटी एंड सैंक्टिटी, मतलब शुद्धता और पवित्रता। और सूफी वो कहलाता है जो तसव्वुफ़ का अनुयायी, अनुयायी हो। तसव्वुफ़ मतलब वह जो सभी धर्मों से प्रेम करने वाला हो। ठीक है, तो इस्लामिक विचारधारा में यह है, मुस्लिम प्रशासकों के आगमन के साथ कई सूफी संत भी भारत आए। बहुत से मुस्लिम शासक जो हैं ऐसे कई सूफी संतों के फॉलोअर्स या अनुयायी थे, डिसाइपल्स थे। ठीक है, तो आपको यहाँ फ़िलहाल ये जानना है, इस क्वेश्चन से मैं डायरेक्ट रिलेट करती हूँ सूफीवाद को। सूफीवाद के आईने अकबरी जो किताब है उसके हिसाब से चौदह सिलसिले या संप्रदाय भारत में थे। सूफीज़्म में जो अलग अलग सेक्ट्स होते हैं, संप्रदाय होते हैं, उसे सिलसिला कहा जाता है। तो आईने अकबरी के अकॉर्डिंग चौदह सिलसिले सूफीवाद के भारत आए, उसके अलग अलग प्रपाउंडर्स थे। ठीक, तो उन्हीं में से चार पांच इंपॉर्टेंट ऐसे सिलसिले हैं जिनके कुछ इंपॉर्टेंट सूफी संतों को आपको याद करना है। तो चार पांच कौन कौन से? चिश्ती, सुहारवादी, कादरिया, फिरदौसी और नक्शबंदी। ठीक, नक्शबंदी। तो चिश्ती, सुहारवादी, कादरिया, फिरदौसी और नक्शबंदी, कम से कम ये पांच सिलसिले यानी संप्रदाय सूफीवाद के भारत में ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके संस्थापक कौन थे, इसके फाउंडर कौन थे और इससे जुड़े कौन-कौन से सूफी प्रसिद्ध संत भारत में और उनके बारे में कुछ जानकारियाँ। तो उन्हीं सिलसिलों पर से और संतों पर से ये सारे कथन हैं। शेख बहाउद्दीन ज़करिया सुहारवादी संप्रदाय के थे, बिल्कुल सही है, ठीक है, फाउंडर थे सुहारवादी संप्रदाय के। बदरुद्दीन समरकंदी फिरदौसी संप्रदाय के थे, ये भी सही है। बकी बिल्ला नक्शबंदी संप्रदाय के थे, ठीक है। तो शेख बहाउद्दीन ज़करिया, बदरुद्दीन समरकंदी और बकी बिल्ला, कहीं ना कहीं ये जो फाउंडर्स हैं उनके ही नाम लिखे हुए हैं, तो डायरेक्टली इनसे रिलेटेड है। आप ये ना सोचें कि आपको सब याद करना पड़ेगा, कम से कम जो इनिशियल हैं जिन्होंने इंडिया में फैलाया है, जिन्होंने ओरिजिनेट किया इन सिलसिलों को, कम से कम उन दोनों के नाम ज़रूर याद कर लीजिए। जैसे स्टार्ट किया होगा तो ज़रूरी नहीं कि इंडिया में संप्रदाय स्टार्ट हुआ होगा, तो ओरिजिनली कहाँ पे स्टार्ट हुआ तो उनका नाम, और जिन्होंने इंडिया में इसे फैलाया उनका नाम, उन दोनों के नाम कम से कम इन पांच सिलसिलों सिलसिले से जुड़े संतों के नाम याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही, शेख बहाउद्दीन ज़करिया सुहारवादी, बदरुद्दीन समरकंदी फिरदौसी, बकी बिल्ला नक्शबंदी। इसके अलावा चिश्तिया और कादरिया, इनके भी जो रिलेटेड सेंट्स हैं उनको याद कर ले, और इन संप्रदायों के और जो प्रसिद्ध संत हैं उनके भी नाम, ठीक है। सो आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। Let us move on to the next question, question number two. Question number two है, भक्ति आंदोलन से संबंधित सत्य कथन चुने। देखिए अगेन मैंने अभी इसका जिक्र किया ही था, इसलिए मैंने एक सवाल सूफी सूफीवाद पे और एक सवाल भक्ति आंदोलन पर किया है। भक्ति आंदोलन संबंधित you have to identify correct statement, ठीक है। कबीर सगुण भक्ति संत थे, सूरदास निर्गुण भक्ति संत थे, गुरु नानक निर्गुण भक्ति संत थे, या उपरोक्त सभी सत्य हैं। सत्य आइडेंटिफाई करना है तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका। इसका आंसर होगा सी, गुरु नानक निर्गुण भक्ति संत थे। तो देखिए सूफीवाद और भक्त भक्ति आंदोलन के बारे में मैंने अभी अभी जिक्र किया ही। बहुत से इंपॉर्टेंट भक्ति संत मध्यकालीन इतिहास में भारत में हुए, जिनकी विचारधाराओं का प्रभाव कई शासकों पर और समाज पर काफ़ी प्रभावी तरीके से पड़ा। तो जो भक्ति आंदोलन थी इसमें भक्ति की दो पद्धतियां हुआ करती थी, सगुण और निर्गुण। निर्गुण और सगुण। निर्गुण भक्ति संत वे थे जो ईश्वर के निराकार रूप की आराधना किया करते थे, ठीक है। They never use to resemble God with any कंक्रीट मतलब कि कोई मूर्त रूप नहीं दिया करते थे, वो हमेशा निराकार रूप, एक डिवाइन शक्ति के रूप में उसकी पूजा किया करते थे, आराधना किया करते थे, वो कोई मूर्त रूप नहीं देते थे। जबकि सगुण भक्ति संत जितने थे वो ईश्वर के मूर्त रूप की आराधना किया करते थे। ठीक है, ईश्वर को निराकार माना था निर्गुण भक्ति संतों ने और ईश्वर को एक मूर्त रूप के रूप में आराधना की थी सगुण भक्ति संतों ने। तो निर्गुण भक्ति संत जैसे कि कबीर, गुरु नानक, ठीक, रविदास, दादू, ये तीन चार आप अगर आप नाम सुनेंगे, ख़ासतौर पे कबीर और गुरु नानक का नाम अगर सुनेंगे तो ये निर्गुण भक्ति शाखा से। और सगुण भक्ति शाखा में तो जितने आचार्य जैसे शंकराचार्य, माधवाचार्य, निम्बार्काचार्य, उसके अलावा रामानुज, रामानंद, तुलसीदास, सूरदास, ये कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं शैव भक्ति या वैष्णव भक्ति सेक्ट्स को बिलोंग करते थे। तो ईश्वर के साकार रूप को या मूर्त रूप को ये पूजते हैं, आराधना करते हैं, उसकी मान्यता उस, उसे मानते हैं। तो ये जो है सगुण भक्ति संप्रदाय के हैं और कबीर और नानक जो है वो निर्गुण के हैं। ठीक है, तो उसी से जुड़ा ये क्वेश्चन है, आपको सत्य कथन बताना है। कबीर सगुण भक्ति संत थे, ये गलत है क्योंकि अभी मैंने कहा ये निर्गुण थे। सूरदास निर्गुण भक्ति संत थे, ये भी गलत है। ठीक है, हम सभी जानते हैं कि जो सूरदास हैं वो सगुण भक्ति संत थे। ठीक, उसके अलावा गुरु नानक निर्गुण भक्ति संत थे, ये सही है। अभी अभी मैंने कहा ना ईश्वर की निराकार जो अस्तित्व है उसकी आराधना करने वाले संत थे गुरु नानक, तो इसलिए ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, तो आंसर होगा सी, गुरु नानक निर्गुण भक्ति संत। Let us move on to the next question, question number three now. So question number three आपका, महमूद गजनवी के साथ कौन सा विद्वान भारत नहीं आया था? नहीं आया था। ठीक, अलबरूनी, फिरदौसी, फरूखी और इनमें से कोई नहीं। What will be the answer? इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं, मतलब इनके साथ बाकी तीनों भारत आए थे। देखिए ये क्वेश्चन जो है, मतलब आंसर डी होगा ना, इनमें से कोई नहीं, मतलब अलबरूनी भी आया था, फिरदौसी भी आया था और फरूखी भी आया था। ये जो क्वेश्चन है भारत पर मुस्लिम आक्रमण यानी प्रारंभिक जो दिल्ली सल्तनत का एरा था, दिल्ली सल्तनत से पहले का एरा जब भारत में मुसलमानों का आक्रमण हुआ था, वहाँ से लिया गया है। हम मोहम्मद बिन कासिम, महमूद गजनवी और मोहम्मद गौरी के आक्रमण और उनके द्वारा किए गए भारत में युद्धों का जिक्र करते हैं, हम पढ़ते हैं, वहाँ से क्वेश्चन पिक किया गया। तो महमूद गजनवी जो भारत में कई दफ़े आक्रमण के इरादे से आया, सन 1001 से 1027 के बीच में महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किए थे, जिसमें से का सबसे प्रसिद्ध जो आक्रमण था वो 16वें नंबर का आक्रमण था, जो 1025 ईस्वी में इसने गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किया था, जहाँ पे सोलंकी वंश का शासन चल रहा था।
तो हम महमूद गजनवी के इस आगमन, इस आक्रमण के बारे में पढ़ते हैं। तो महमूद गजनवी जो है गजनी प्रांत का रहने वाला था। इसके साथ कई बड़े विद्वान भारत आए थे, साहित्यकार भारत आए थे, ठीक। उनमें से दो तीन नाम यहाँ लिखे गए हैं। अलबरूनी जिन्होंने तहकीक हिंद या किताबुल हिंद लिखी, वो इसके साथ आए थे। फिरदौसी जिन्होंने शाहनामा या बुक ऑफ किंग्स लिखी थी, वो भी इसके साथ थे। साथ ही साथ फ़रूख़ी और उब्ती, ये तीन चार स्कॉलर्स इनके साथ आए हुए थे, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा कि कौन से शासक के दरबार में कौन से इम्पोर्टेंट कवि थे, लेखक थे, कौन से विदेशी यात्री भारत आए थे, कौन सी किताबें उन्होंने लिखी। ये पार्ट तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो गजनवी के साथ ये तीनों ही आए थे, इसलिए इनमें से कोई नहीं आंसर होगा। Is it clear? With that let, let us now move on to the next question, question number 4. So आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, गुलाम वंश से संबंधित स्थापत्य को शासक से सुमेलित कीजिए। मैच द फॉलोइंग दिया हुआ है। स्लेव डायनेस्टी, जो मैमुलुक डायनेस्टी है उसके कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क्स दिए गए हैं और सामने स्लेव डायनेस्टी के कुछ शासकों के नाम दिए गए हैं, आपको मैच करना है। वेरी सिंपल। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, सुल्तानगढ़ी का मकबरा, लाल महल, किला खोरी का मकबरा, और इधर शासक हैं इल्तुतमिश, बलबन, कैकुबाद, कुतुबुद्दीन ऐबक। कुछ कोड्स दिए गए हैं। What will be the answer? इसका आंसर होगा बी। ए का फोर, बी का वन, सी का टू और डी का थ्री। ए यानी कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, इसका होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। बी सुल्तानगढ़ी का मकबरा, इसका होगा इल्तुतमिश। सी लाल महल, इसका होगा बलबन। और डी किला खोरी का किला, इसका होगा थ्री कैकुबाद। देखिए again one of the most important part to deal while studying history. Architecture खासतौर पर मध्यकालीन इतिहास में पूछता ही है, किताबों से ज़्यादा भी अगर हम देखें तो जो स्थापत्य है उस पर सवाल आते ही हैं। दिल्ली सुल्तान और मुग़लों ने जो जो इम्पोर्टेंट कंस्ट्रक्शन वर्क्स करवाए हैं उसकी अब अलग से लिस्ट बना करके याद करिएगा। तो उन्हीं में से गुलाम वंश के ऊपर ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में है, ये भारत की पहली मस्जिद कहलाती है जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। सुल्तानगढ़ी का मकबरा भारत का पहला इस्लामिक तर्ज पर बना मकबरा कहलाता है जिसे इल्तुतमिश ने अपने बेटे की मृत्यु के बाद बनवाया था। ठीक, लाल महल जो है ये दिल्ली में बलबन, गयासुद्दीन बलबन ने बनाया था, जो तीसरे गुलाम वंश बलबनी वंश का संस्थापक था और बलबन का ही उत्तराधिकारी था कैकुबाद, जिसने किला खोरी का महल बनवाया था। ठीक है, तो डायरेक्ट इजी क्वेश्चन है, उसको कंफ्यूजिंग कर दिया मैच द फॉलोइंग करके, बट ये तो एक one of the most popular part से क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये आप याद करते हैं, आई होप आपने सबने बना लिया होगा इसे। So answer will be B. ठीक, ए का four. With that now let us move on to the next question, question number five. Question number five है आपका, सल्तनत कालीन प्रशासनिक विभागों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कुछ आपके डिपार्टमेंट्स दिए गए हैं सल्तनत एरा के, उनके उर्दू के नाम यानी सल्तनत काल में उन विभागों को क्या कहा जाता था, और सामने दिया गया है कि वो विभाग कौन से थे, और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है, बाकी सारे मैच्ड होंगे, है ना। दीवान रसालत विदेश विभाग, दीवान इश्तिहाक पेंशन विभाग, दीवान इंशा व्यय विभाग और डी है सभी सुमेलित हैं। What will be the answer? इसका आंसर होगा सी, दीवान इंशा व्यय विभाग। देखिए अगेन एक बहुत ही पॉपुलर, एक्सपेक्टेड और इम्पोर्टेंट पार्ट से सल्तनत काल का विभाग। अगर हम देखें तो बलबन के टाइम से ही कोई ना कोई विभाग दिल्ली सल्तनत, कोई ना कोई विभाग सल्तनत कालीन प्रशासन में बनते आए। आपने देखा होगा कि पढ़ा होगा आपने कि बलबन ने, खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने बहुत सारे विभाग बनाए, जैसे दीवान अरज़, दीवान मुस्तखराज, दीवान बरीद, दीवान खैरात, दीवान बंदगान। उन्हीं विभागों से अक्सर सवाल पूछता है, नाम दे देता है इनकी उर्दू और सामने ले देता है कि कौन सा विभाग था, या फिर एक मैच द फॉलोइंग रहेगा जिसमें आपको विभागों के नाम दे देगा और सामने शासकों के नाम दे देगा कि बताइए ये विभाग की स्थापना किसने, जैसे दीवान अमीर को ही तो सामने मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। तो इस तरह से या तो शासकों से मैच करने देगा या तो विभागों को उनके कार्यों से मैच करने देगा। तो यहाँ पे जो है वो विभाग किस तरह का था, वो उर्दू का नाम दे दिया और किस चीज़ का विभाग था उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखो पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, मतलब दीवान रिसालत hundred percent foreign department, external affairs department, विदेश मंत्रालय को कहा जाता था। दीवान इश्तिहाक पेंशन विभाग को कहा जाता था। पर दीवान इंशा जो है इसमें लिखा है व्यय विभाग यानी एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट, ये गलत है, बिकॉज दीवान इंशा जो है ना ये पत्राचार विभाग को बोला जाता था। सो, दीवान इंशा जो है ये रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस यानी पत्राचार विभाग का नाम था, जबकि इसमें दिया कि एक्सपेंडिचर विभाग है, इस वजह से ये क्वेश्चन ये वाला जो है सही मैच नहीं है, and therefore C is the answer. ठीक, let us move on to the next question quickly, that is question number six. Question number six है आपका, राजपूत काल से संबंधित असत्य कथन को चुने। You have to identify again the incorrect statement related to Rajput era. तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उसके बाद कुछ कोड दिए गए हैं। नरसिंह नरसिंह वर्मन चोडगंग ने पुरी के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना की। धार का सरस्वती मंदिर राजा भोज ने बनवाया था। दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू का निर्माण चौहान वंश के शासकों ने किया था। केवल एक, एक और तीन, एक और दो, दो और तीन, आपको सही आंसर बताना है। What will be the answer? इसका आंसर होगा बी, एक और तीन।
मतलब पहला वाला जो स्टेटमेंट है कि नरसिंह वर्मन चोडगंग ने पुरी के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना की थी, ये गलत है। और तीसरा वाला जो स्टेटमेंट है ना कि दिलवाड़ा जैन मंदिर जो माउंट आबू में है उसका निर्माण चौहान वंश के शासकों ने किया था, ये गलत है। सेकेंड स्टेटमेंट जो है धार का सरस्वती मंदिर राजा भोज ने बनवाया था, बिल्कुल सही है। देखिए ये अर्ली मिडिवल इंडियन हिस्ट्री यानी प्रारंभिक मध्यकालीन इतिहास यानी राजपूत काल, जिसका ये जिक्र कल भी किया था मैंने, अंधकार काल कहा जाता है, वहाँ से लिया गया है। भारत सत्ता के कई केंद्रों में बटा था और बहुत सारे शासन थे, बहुत सारे यहाँ पे राजवंश थे पूरे भारत में। तो इस हिसाब से ना यहाँ पे जितने होता ना कि अनप्रिडिक्टेड टाइप के क्वेश्चंस, वो यहाँ से आने के बड़े चांसेस रहते हैं, क्योंकि कब कौन से राजवंश से कौन सा सवाल पूछ ले आप नहीं जानते। चौदह पंद्रह इंपॉर्टेंट राजवंश कैसे बोलते हैं, सीधा सीधा ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है ये राजा किस राजवंश का था, इस राजवंश का संस्थापक क्या था, ये राजवंश किस किस क्षेत्र में था, इस राजवंश का कैपिटल क्या था, कौन सा कंस्ट्रक्शन किसने करवाया, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस। तो इस पार्ट को ज़्यादा आप कह सकते हैं कि कई बार उतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता था, पर क्वेश्चन पेपर को डिफिकल्ट करने के लिए इस पार्ट से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ जो क्वेश्चंस दिए गए हैं ये राजपूत काल में कंस्ट्रक्टेड मंदिरों के ऊपर हैं कि कौन से वंश ने कौन सा मंदिर कंस्ट्रक्ट करवाया। तो पहला और तीसरा हमने गलत लिया है। तो पहला गलत क्यों है? नरसिंह वर्मन चोडगंग ने पुरी के जगन्नाथ मंदिर की स्थापना की, ये गलत इसलिए है क्योंकि राजपूत काल में उड़ीसा के गंग वंश के शासक अनंतवर्मन चोडगंग, अनंतवर्मन अनंतवर्मन चोडगंग ने जगन्नाथपुरी के मंदिर को बनवाया था। ठीक है, पुरी में जो जगन्नाथ मंदिर है नरसिंह वर्मन ने नहीं, अनंत वर्मन ने बनाया था। नरसिंह वर्मन ने कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसका निर्माण करवाया था, इस वजह से स्टेटमेंट गलत है। थर्ड वाला स्टेटमेंट दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण चौहान वंश के शासकों ने किया, ये गलत इसलिए है क्योंकि हालांकि भाई हम जानते हैं माउंट आबू जो है राजस्थान में, और राजस्थान में चौहान वंश था, पर जिस एरिया में ये मंदिर है वहाँ पे सोलंकी वंश के शासकों का राज था। तो दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण चौहान नहीं सोलंकी वंश ने करवाया है। ठीक है, ये एक जैन मंदिर है, प्रसिद्ध जैन मंदिर माउंट आबू में, जिसका जो निर्माण है वो भीम प्रथम, सोलंकी वंश के जो राजा थे भीम प्रथम, उन्होंने करवाया था। इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत है। जबकि जो स्टेटमेंट टू है कि धार का सरस्वती मंदिर राजा भोज ने बनवाया, बिल्कुल सही। धार में उस वक्त परमार वंश का शासक था, शासन था, और परमार वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे राजा भोज, उन्होंने ही धार के प्रसिद्ध सरस्वती मंदिर को बनवाया। बाद में इसी मंदिर को तोड़वा करके बाबर ने कमाल पाशा मस्जिद वहाँ पर बनवाई थी। तो ये सारे फैक्ट्स जो मैंने अभी इतनी देर में बोले उसे ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, तो इस हिसाब से सेकंड स्टेटमेंट राइट है, फर्स्ट और थर्ड रॉन्ग है, आंसर होगा बी वन एंड थ्री, क्योंकि इनकरेक्ट आपको आइडेंटिफाई करना है। ठीक, Let us move on to the next question now, question number seven.
दस्तूरुल अमल किस मुगल शासक ने जारी किया था? ठीक है, दस्तूरुल अमल करके एक वर्ड दिया गया है और इसे किसने जारी किया था? अकबर, औरंगजेब, जहांगीर, इनमें से कोई नहीं। एक डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है। क्या होगा आंसर? इसका आंसर होगा सी, जहांगीर। दस्तूरुल अमल क्या है? जहांगीर जो कि अकबर का उत्तराधिकारी था, जिसने सन 1605 से सन 1627 के बीच में भारत पे शासन किया था, वो अपनी न्यायप्रियता के लिए जाना जाता था। एक न्यायप्रिय शासक कहा जाता था जहांगीर को, और उसी न्यायप्रियता का एक परिचय दस्तूरुल अमल है। जहांगीर ने 12 रूल रेगुलेशन का एक प्रोटोकॉल, एक सेट रिलीज किया अपनी प्रजा के लिए, जिसका सीधा सीधा लेना देना न्याय व्यवस्था से था, मतलब कि सीधा सीधा जस्टिस से था। दस्तूरुल अमल का मतलब होता है कि 12 कुछ ऐसे सेट ऑफ जुडिशियल रूल्स थे जो राजा और राजतंत्र जो है फॉलो करेगा। 12 रूल रेगुलेशन के सेट्स थे, जैसे कि इन्होंने कुछ जुडिशियल रिफॉर्म्स बोल सकते हो, कुछ चीज़ें न्याय व्यवस्था में उन्होंने चेंज की थी। जैसे इन्होंने अमानवीय जितने भी पनिशमेंट्स हुआ करती थी, जैसे नाक काटना, कान काटना, ऐसी पनिशमेंट्स हुआ करती थी, उन्हें हटा दिया कि ऐसी कोई भी पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। इन्होंने उन दस्तूर अमल के मैं दो तीन चीज़ें बता रही हूँ। इन्होंने किसान, किसानों से किसी भी हालत में ज़बरदस्ती जो ज़मीन वसूली जाती थी उस पर प्रतिबंध लगाया। उसके अलावा इन्होंने गुरुवार और शन, गुरुवार और रविवार को, यानी कि थर्सडे और संडे को पशु हत्या पर बैन लगा दिया था। साथ ही साथ शराब और दूसरे मादक और नशीले पदार्थों पर भी इन्होंने प्रतिबंध लगा दिया था। यानी अपने साम्राज्य में न्याय व्यवस्था को मानवीय रंग देने के लिए और न्याय व्यवस्था को व्यवस्थित करने के लिए उन्होंने दस्तूरुल अमल जारी किया था। ठीक है, साथ ही साथ आपने सुना होगा कि न्याय की जंजीर या जंजीर अदल भी जहांगीर ने लगवाई थी, जो इनकी न्यायप्रियता को रिफ्लेक्ट करती है। Is that clear? So answer will be C, Jahangir. ठीक, now let us move on to the next question now. Question number 8. Taj Mahal से संबंधित असत्य कथन चुनिए। Again you have to identify incorrect statement related to the most famous monument of India, Taj Mahal. ठीक है, इसका निर्माण 1653 में पूर्ण हुआ। उस्ताद अहमद लाहौरी इसके प्रमुख वास्तुकार थे। इसमें पियत्रा द्यूरा तकनीक का उपयोग हुआ है और इनमें से कोई नहीं। What will be the answer? इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। मतलब तीनों ही जो तथ्य दिए हैं ताजमहल के बारे में ये बिल्कुल सही हैं। सी, This question has been picked just because of the Mughal era we are dealing. ठीक है, जो मुग़ल एरा है उसमें शाहजहाँ के ऊपर से ये क्वेश्चन पूछा गया है। हम सभी जानते हैं कि पूरे, अ, मिडिवल इंडियन हिस्ट्री की अगर सबसे कोई फेमस या पॉपुलर मॉन्यूमेंट है हिस्टोरिकल तो that is Taj Mahal. It has been included in one of the seven wonders in of the modern world. ठीक है, मॉडर्न वर्ल्ड के सेवन वंडर्स में फर्स्ट में ताजमहल को लिया जाता है। तो जाहिर सी बात है, अ, शाहजहाँ के बारे में पढ़ने के साथ साथ आपको थोड़ा बहुत ताजमहल की भी जानकारी होनी चाहिए। तो उसी पर से ये कुछ स्टेटमेंट्स दिए। तो भाई हम सभी जानते हैं कि ताजमहल जो है वो शाहजहाँ ने as a symbol of love अपनी वाइफ मुमताज़ महल के लिए बनवाया था, या मैं कहूँ मुमताज़ महल का मकबरा बनवाया था after the death of Mumtaz Mahal. Shahjahan की वाइफ थी जिनका नाम था अर्जुमंद बानो बेगम, मुमताज़ महल उन्हें उपाधि दी थी शाहजहाँ ने। सन 1631 में जब मृत्यु हुई बुरहानपुर मध्य प्रदेश में मुमताज़ महल की, तो शाहजहाँ ने उसी वर्ष 1631, do remember the year, 1631 में ताजमहल का निर्माण स्टार्ट करवाया आगरा में। ताजमहल को बनने में 22 साल लगे। तो इस हिसाब से अगर 1631 में बनना शुरू हुआ तो बनकर कब तैयार हुआ होगा? 1653 में। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट है इसका निर्माण 1653 में पूर्ण हुआ, ये बिल्कुल सही है। उसके अलावा इसके जो प्रमुख वास्तुकार थे इनमें दो लोगों के खास नाम आते हैं, उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद ईसा खान। तो जो सेकंड स्टेटमेंट है, उस्ताद अहमद लाहौरी इसके प्रमुख वास्तुकार थे, ठीक, चीफ आर्किटेक्ट थे, ये भी सही है। इनके साथ साथ उस्ताद ईसा खान का भी नाम याद रखिएगा। और तीसरा स्टेटमेंट इसके आर्किटेक्चर से पूछा गया है, मतलब लिया गया है कि इसमें पिएत्रा द्यूरा तकनीक का उपयोग हुआ है। ठीक है, पिएत्रा द्यूरा जो आर्किटेक्चर की तकनीक है उसका इसमें इस्तेमाल हुआ है। तो देखो पिएत्रा द्यूरा का इस्तेमाल सबसे पहले अगर हम देखें तो इत्मादुद्दौला के मकबरे में जहांगीर ने किया था। ये एक आर्किटेक्चर की तकनीक है जिसमें मार्बल के बेस पे कुछ कीमती पत्थरों को एम्बेड करके अलग-अलग न-, जो नक्श हैं वो उकेरे जाते हैं, अलग-अलग बेल बूटे वगैरह बनाए जाते हैं। आप अपने अगर देखा होगा मार्बल पे इस तरह के आर्किटेक्चर को, ताजमहल में ये प्रमुखता से इस्तेमाल किया गया। कीमती जो पत्थर होता है जैसे रूबी या एमरल्ड, या जैसे ताजमहल में आप देखेंगे कि बेल्जियम से मंगाए हुए ब्लैक स्टोन्स के ज़रिए कुरान की आयतें लिखी गई हैं। तो ये सब जो आप ताजमहल में देखते हैं, जिसमें मैंने कहा ना ये स्टेटमेंट सही है, तो पेत्रा द्यूरा का इस्तेमाल ताजमहल में प्रमुखता से किया गया है। मार्बल में खुरेद कर मार्बल को कीमती पत्थरों को अलग-अलग डिज़ाइन दे के उसमें चिपकाया जाता है और अलग-अलग जो हैं वो नक्श बनाए जाते हैं, मतलब कि अलग-अलग डिज़ाइंस बनाए जाते हैं। तो ये पेत्रा द्यूरा तकनीक है। जहांगीर ने सबसे पहले इत्मादुद्दौला के अपने ससुर के मकबरे में इसका इस्तेमाल किया था और बाद में प्रमुखता से सभी मुगल स्थापत्यों में इसका इस्तेमाल हुआ, इंक्लूडिंग ताजमहल। ठीक है, तो ताजमहल में द पेत्रा द्यूरा तकनीक जो है it is spectacular. So this is also correct statement. So इस हिसाब से कोई भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट नहीं है। Answer will be D.
Is that clear? Now with that let us move on to the next question, question number nine. आपका क्वेश्चन नंबर नाइन अगेन एक डायरेक्ट क्वेश्चन है मुगल एम्पायर से। बाबर के समय में अराबा भारी क्या था? ठीक है, अराबा भारी वर्ड बाबर के शासनकाल में किसे कहा जाता था? तोप, कर, सैन्य टुकड़ी या इनमें से कोई नहीं? क्या था भाई ये? डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा ए, तोप। ठीक है, अराबा भारी जो है बाबर ने जो युद्ध में, पानीपत के युद्ध में जो तोप का इस्तेमाल किया था उसका नाम था अराबा भारी। तो आप सभी जानते हैं कि युद्ध को अलग, युद्ध में तोपों को सजाने की एक अलग कला बाबर भारत लेकर आया था। पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था सन 1526 में इब्राहिम लोदी के विरुद्ध, उसमें बाबर ने ये एक नई तरीके से तोपों को सजाने और इस्तेमाल करने का तरीका इजाद, या मैं कहूँ इंडिया में पहली बार लाया था। और वो जो तोप है उन्हें अराबा भारी बोला जाता था। तोपों को सजाने की उज़्बेक या उस्मानी तकनीक जो है, जिसमें दो बड़ी बड़ी गाड़ियों पर कैनन के जो बैरल्स होते थे वो रखे जाते थे, जिससे तोपों को मोबाइल किया जाता था, इधर इधर से उधर ले जाया जा सकता था, वो पहली बार बाबर ने इंट्रोड्यूस किया। फिर धीरे से आप जानते हैं कि वैसे ही तोपों का इस्तेमाल throughout the medieval Indian history and after होने लगा भारत में। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि बाबर ने सन 1519 में जब भारत पर यूसुफजई कबीले पर आक्रमण किया था, पहली बार बारूद का इस्तेमाल किया था। ठीक है, 1526 से पहले भी बाबर ने भारत में आक्रमण किया ना यूसुफजई कबीले पर, तो उसमें पहली बार बारूद का इस्तेमाल किया था। और पानीपत के युद्ध में उन्होंने पहली बार उज़्बेक पद्धति के जो तोप हैं, यूनानी पद्धति के जो तोप हैं, उस सॉरी उस्मानी पद्धति के जो तोप तोप खाने हैं, उसको इंट्रोड्यूस किया था। उसी पर से क्वेश्चन पूछा है, आंसर होगा ए। ठीक, Now let us move on to the next question now. Question number 10. Question number 10 है आपका, निम्न में से कौन सी रचनाएं कृष्णदेव राय की हैं? ये क्वेश्चन विजयनगर साम्राज्य में तुलुव वंश वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय से पूछा गया है। ठीक है, और पूछा है कि इनमें से कौन सी किताब या रचना इनके द्वारा लिखी गई है। अमुक्तमाल्यद, पांडुरंग महामात्य, जाम्बवती कल्याण। केवल एक, केवल तीन, एक और तीन और एक और दो। What will be the answer? कौन सी किताबें, कौन सी पुस्तक के कृष्णदेव राय ने लिखी हैं? इसका आंसर होगा सी, एक और तीन, मतलब अमुक्त माल्यद इन्होंने लिखी है और जाम्बुवती कल्याण इन्होंने लिखी है। देखिए, आपको पहले ही कहा था मैंने कि विजयनगर साम्राज्य में यदि किसी राजा के बारे में सबसे ज़्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं तो वो कृष्णदेव राय के बारे में। There are variety of questions जो इनसे बनते हैं, उनमें से एक ये कि वे खुद एक साहित्यकार थे। पहले आपको मेरे ख्याल से लास्ट क्लास में भी बताया था मैंने कि कृष्णदेव राय 1509 से लेकर 1529 के बीच में तुलुव वंश के शासक थे। ठीक, जब भारत आया था बाबर तो उस समय यही शासक थे और इस वजह से कृष्णदेव राय का जो जिक्र है वो तुजुक बाबरी में प्रमुखता से किया गया और भारत के सबसे शक्तिशाली शासक के तौर पर बाबर ने उन्हें आइडेंटिफाई किया। तो उनके टाइम पे बहुत सारी चीज़ें, उन्होंने कौन से मंदिरों का निर्माण करवाया, इनके टाइम में कौन से विदेशी यात्री आए थे, इन्होंने कौन सी किताबें लिखी, इनके दरबार के कुछ प्रमुख लोग जिन्हें हम अष्टदिग्गज कहते हैं उनके बारे में यहाँ सबसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो बुक से क्वेश्चन आया है, वो खुद एक लेखक थे और उन्होंने दो किताबें लिखी, जैसे कि हमने आंसर लिया है सी एक और तीन, मतलब इन्होंने एक किताब लिखी थी अमुक्त माल्यद और दूसरी लिखी थी इन्होंने जाम्बुवती कल्याण। ठीक, ये दोनों ही किताबें दो अलग लैंग्वेज में थी। अमुक्त माल्यद जो है, अमुक्त माल्यद ये इन्होंने तेलुगु में लिखी थी और जो जाम्बुवती कल्याण है ये संस्कृत में लिखी गई है। ठीक है, तो अमुक्त माल्यद तेलुगु में इन्होंने लिखी थी, जाम्बुवती कल्याण जो है संस्कृत में लिखी थी। तो ये दोनों इनकी रचनाएं, जबकि पांडुरंग महामात्य भी इन्हीं के शासनकाल में लिखी गई किताब पर इन्होंने नहीं लिखी। इनके अष्ट दिग्गजों में से सब, सबसे प्रसिद्ध जो अष्ट दिग्गज थे तेनाली रामा, पंडित रामाकृष्णा या तेनाली रामाकृष्णा जो थे, उन्होंने ये बुक लिखी थी पांडुरंग महामात्य, ना कि कृष्णदेव राय ने। ठीक है, तो याद रखिएगा पांडुरंग महामात्य तेनाली रामा ने, इनके अष्ट दिग्गजों में से एक। ठीक, तो वन और थ्री होगा इसका answer C. Is that clear? Now let us quickly move on to the next question. Question number 11. आपका क्वेश्चन नंबर 11 है, मराठा साम्राज्य से है क्वेश्चन। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? Very easy direct question. Spiritual leader of Shivaji कौन थे? रामदास, अर्जुनदास, रैदास या संत ज्ञानेश्वर? बहुत इजी क्वेश्चन है, आई थिंक इस पूरे सीरीज का सबसे इजी क्वेश्चन। क्या होगा आंसर? इसका होगा आंसर होगा ए, रामदास। ठीक है, देखिए मराठा काल से सवाल आने लाजमी है ही, और याद रखिएगा एक और चीज़, ठीक है, it is like whenever you see something which comes in limelight, history का कोई ऐसा हिस्सा जो किसी वजह से लाइमलाइट में आता है, उस पर से एग्जाम्स में भी क्वेश्चंस आते हैं। अभी अभी आप जानते हैं वो फिर किसी भी वजह से हो सकता है, वो कंट्रोवर्सी हो सकती है, वो डिस्प्यूट हो सकती है, वो किसी चीज़ की दोबारा बढ़ाई हो सकती है, वो पॉलिटिक्स हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, don't take it as a joke, but याद रखिएगा इवन जब मूवीज़ वगैरह आती हैं ना, तो उस पर भी कहीं ना कहीं उसके वजह से भी हिस्ट्री का जो पार्ट लाइमलाइट में आता है वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक, जितनी हिस्टोरिकल मूवीज़ आई हैं ना, आप देखिएगा उस साल के क्वेश्चन पेपर्स में आपको इन हिस्टोरिकल मूवीज़, जिस जैसे आपने पद्मावत देखी होगी तो उसके ऊपर अलाउद्दीन खिलजी के ऊपर कुछ उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप देखेंगे ही। जोधा अकबर मूवी थी तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको उस साल दिखेंगे ही। ठीक है, वैसे ही पिछले एक साल में आपने अभी दो मूवीज़ देखी होंगी। ठीक है, एक आपने देखा होगा पानीपत, और दूसरा होगा तान्हाजी। ये दोनों ही कहीं ना कहीं मराठा काल से संबंधित है। तो जाहिर सी बात है, मैं ये नहीं बोलूँगी कि डायरेक्टली वहाँ से, पर उसके इर्द गिर्द जो कुछ था, जैसे शिवाजी के बारे में सवाल पूछ सकता है, पेशवाओं के बारे में सवाल पूछ सकता है, कुछ ना कुछ, ठीक है, पानीपत के युद्ध के बारे में सवाल पूछ सकता है, ठीक। तो यहाँ से क्वेश्चंस आप ज़रूर प्रिपेयर करिएगा। आपके सिलेबस में तो मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में मराठा इंक्लूड कर ही दिया मेंस में, वैसे भी वो प्रीलिम्स में पूछता ही पूछता है, तो यहाँ से स्कोप और बढ़ जाते हैं, ठीक है। Don't take take it lightly. मैंने आपको जो कहा ये मैं serious on a serious note बोल रही हूँ। कोई भी चीज़, चाहे वो मूवीज़ की वजह से हो, डॉक्यूमेंट्री की वजह से हो, कंट्रोवर्सी की वजह से हो, पॉलिटिक्स की वजह से, किसी भी वजह से, इतिहास का कोई भी पन्ना यदि लाइमलाइट में आता है तो वहाँ से सवाल होते हैं, क्योंकि एग्जामिनर के भी दिमाग में वो चीज़ें क्लिक करती हैं और वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो कुछ भी, मैं सिर्फ हिस्ट्री की बात नहीं कर रही, मैं हर सब्जेक्ट में आपको ये कहना चाहती हूँ कि अगर कुछ भी करंट में घटता है तो उससे रिलेटेड बेसिक थ्योरी, चाहे वो ज्योग्राफी हो, चाहे वो कॉन्स्ट्री हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे वो साइंस हो, उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा अगर आपके सिलेबस के अंदर है वो तो, ठीक है। वहाँ से क्वेश्चंस बनते ही हैं। ये एक स्मार्ट वे होता है ये प्रिडिक्ट करने का कि किन किन पार्ट से क्वेश्चंस होते हैं। So coming back to the question, very easy question this is. भक्ति आंदोलन का दौर चल रहा था उस वक्त और महाराष्ट्र में मराठाओं के उदय का एक बड़ा कारण भक्ति आंदोलन का प्रभाव था। मराठाओं के उदय के कारणों में सह्याद्री का जो क्षेत्र है वो भी गिना जाता है, वहाँ के बलिष्ठ जो जवान थे। उसके अलावा उनके द्वारा जो युद्ध पद्धतियाँ वो लोग सीखते थे, छापामार युद्ध पद्धति सीखते थे वो भी, और साथ ही साथ एक तरह की हिंदुत्व की भावना जो थी, ठीक है, एक तरह से विदेशी आक्रमणकारियों से, विदेशियों से भारत को आज़ादी दिलाने की जो भावना इनके अंदर आई थी, वो उस वक्त के जो संत थे, भक्ति संत, उनसे भी थी, ठीक है। तो गुरु रामदास जो हैं, सामंत समर्थ रामदास नाम है, ये शिवाजी के फिलोसॉफिकल गुरु थे, ठीक है। शिवाजी के दो गुरु याद रखिएगा, एक दार्शनिक गुरु यानी कि धार्मिक गुरु सॉरी, और दूसरे जो हैं युद्ध क्षेत्र में यानी युद्ध कला जिन्होंने सिखाई वो गुरु, तो दोनों के नाम याद रखिएगा। सैन्य क्षेत्र के इनके गुरु दादा कोंडदेव थे, जिन जिन्होंने पुणे की जागीरदारी इनके बालिग होते तक संभाली थी। तो सेना की शिक्षा इन्होंने इनको दादा कोंडदेव ने दी थी, और इनके जो आध्यात्मिक गुरु थे, जो स्पिरिचुअल लीडर थे, वो एक भक्ति संत थे जो थे समर्थ रामदास, ठीक है। तो एक डायरेक्ट क्वेश्चन था शिवाजी से। शिवाजी के और भी बहुत सारे पहलू हैं, उन्हें ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैंने पहले भी बताया था किन किन पार्ट्स को आपको डील करना है। So that was a direct question from the Maratha ruler Shivaji. Let us now move on to the last question of today's FTR Medieval Indian History session, question number 12. So आपका क्वेश्चन नंबर 12 अगेन एक डायरेक्ट क्वेश्चन है। विश्वास राव और सदाशिव किस पेशवा के काल में मराठा सेनापति थे? ठीक है, <coughs> आपको कमांडर इन चीफ के नाम दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन से पेशवा, पेशवाई राज, मराठा काल के पेशवाई राज से सवाल है कि कौन से पेशवा के काल में विश्वास राव और सदाशिव नाम के दो सेनापति थे। अभी भी जो चीज़ें मैंने कही वो आपको क्लिक कर रही होंगी कि मैंने क्वेश्चन क्यों पिक किया है, ठीक। आंसर होगा डी बालाजी बाजीराव।
विश्वास राव और सदाशिव, ये वही दो मुख्य सेनापति हैं जिन्होंने पानीपत के तीसरे युद्ध में बालाजी बाजीराव के तरफ से युद्ध लड़ा था काफ़ी वीरता से अहमद शाह अब्दाली के विरुद्ध। ठीक है, तो इसलिए इनका नाम जो है लाइमलाइट में है। ठीक, तो ये जो क्वेश्चन है एक्चुअली बालाजी विश्वनाथ जो कि पेशवा थे बाजीराव फर्स्ट के बाद, सॉरी बालाजी बाजीराव। ठीक है, तो देखो बाजीराव, बालाजी बाजीराव जो हैं 1740 से 1761 के बीच में पेशवा थे, तीसरे पेशवा थे बालाजी विश्वनाथ, फिर बाजीराव प्रथम, फिर उसके बाद आए बालाजी बाजीराव। इनके ही टाइम पर अहमद शाह अब्दाली ने आक्रमण किया था और 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। ठीक, जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने जो युद्ध किया था उसमें बालाजी बाजीराव के तरफ से विश्वास राव और सदाशिव राव ने काफ़ी वीरता से अहमद शाह अब्दाली का सामना किया था। दोनों फौजों में, दोनों के सैन्य संगठनों में, दोनों की आर्टिलरीज में बहुत फ़र्क था, वो काफ़ी शक्तिशाली था। और जाहिर सी बात आप जानते हैं कि बहुत ही भयंकर युद्ध हुआ था और कोई मराठा के ऐसा घर नहीं था जहाँ से कोई व्यक्ति वीरगति को प्राप्त नहीं हुआ हो। ठीक है, तो अहमद शाह अब्दाली ने पूरी तरह से मराठा साम्राज्य का पतन का रास्ता खोल दिया इस युद्ध के बाद। कह सकते हैं कि अहमद शाह अब्दाली ने पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया था मराठा साम्राज्य को। उसके बाद धीरे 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 जो है मराठा साम्राज्य का जो सामर्थ्य है वो कम होता गया, शक्ति जो है कम होती गई। कहा जाता है 1761 में ही इस पानीपत के तीसरे युद्ध में हारने की शोक से ही बालाजी बाजीराव की मृत्यु भी हो गई थी। ठीक है, तो पानीपत के तीसरे युद्ध से इस प्रश्न आया है बालाजी बाजीराव के मुख्य सेनापति विश्वास राव और सदाशिव राव। ठीक है, तो बालाजी बाजीराव नाम याद रखेंगे, पानीपत का तीसरा युद्ध। Is that clear? So that is it with all the questions we have done, all the important questions related to history, not all, but we have tried to cover maximum portion. देखिए, इस हफ्ते हिस्ट्री का जितना भी पार्ट मैंने डील किया, मैंने दो लेक्चर्स मॉडर्न, दो लेक्चर्स एंशिएंट और दो लेक्चर्स मिडिवल के लिए एक एक क्वेश्चन मैंने कोशिश की कि हर टॉपिक से लूँ। ठीक है, आप देख भी सकते होंगे कि मॉडर्न, मिडिवल और एंशिएंट में जितने भी टॉपिक्स होते हैं मैंने क्वेश्चंस वहाँ से लिए। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस जो हैं वो भले ही आपको ओवरऑल आपको लगेगा कि और होने चाहिए, पंद्रह होने चाहिए, बी पंद्रह बीस और लेक्चर्स होने चाहिए, पर हमारे पास वक्त की कमी है, आपके बहुत सारे सब्जेक्ट्स बचे हैं, इसलिए हम और क्वेश्चंस और लेक्चर्स नहीं ले सकते। पर देखिएगा, मैंने हर क्वेश्चन में जब कोई टॉपिक पिक किया तो मैंने आपको वहाँ पे थोड़ा बहुत गाइड ज़रूर किया है कि अगर ये क्वेश्चन पूछा है तो कौन से टॉपिक से पूछा है और उस टॉपिक में आपको और क्या-क्या पढ़ना चाहिए। History is a factual part, not a conceptual part. Ultimately मैं आपको जो भी एक्सप्लेन कर दूँ आपको आखिर में चीज़ें रटनी पड़ेंगी, पर ढांचा दिमाग में बैठाना बहुत ज़रूरी है कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस ढांचे में पढ़ना है। ठीक है, what to study, what not to study. तो इस लिहाज से मैंने टॉपिक सारे मैक्सिमम कवर करने की कोशिश की है। Again I do not guarantee you कि मैंने जितने क्वेश्चंस दिए उन्हीं में से क्वेश्चंस फंसेंगे, पर हाँ, मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया है आपको, मैंने जो चीज़ें कही कि ये ये चीज़ें आएंगी, आप इसे बिल्कुल रट लीजिएगा, वहाँ से आपके क्वेश्चंस फंसेंगे। अगर आपने मेरे एक्सप्लेनेशन को अच्छे से सुना होगा तीनों ही पार्ट से, तो जिन जिन चीज़ों को मैंने कहा है आउट ऑफ टेन सेवन क्वेश्चंस उन पार्ट्स में से ज़रूर आएंगे, ठीक है। So that is it with today's FTR session and all my lectures related to history यहाँ ख़त्म होते हैं। मंडे से आपका एक अगर अलग शेड्यूल होगा, जो बाकी के बचे आपके सब्जेक्ट्स हैं, साइंस है, पंचायती राज है, ये सारे सब्जेक्ट्स के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस डील होंगे। So all the best for your CGPSC prelims exam and thank you so much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।